नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूँ सुशील कुमार dhaker और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कृषि नॉलेज ए टू जेड चैनल में। और आज की भी वीडियो में दोस्तों हम चर्चा करने वाले हैं लहसुन के। तो दोस्तों हम चर्चा करने हैं लहसुन में यूरिया कब डालना चाहिए और कितनी मात्रा में डालना चाहिए और कितने दिनों के अंतराल में यूरिया डालना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों इस वीडियो को। तो दोस्तों हम बात करते हैं यूरिया के बारे में लहसुन में। तो यूरिया दोस्तों खाद लहसुन में बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, परंतु डालना आवश्यक होता है, क्योंकि लहसुन में छियालीस प्रतिशत इसमें नाइट्रोजन होता है, जो कि इसमें क्लोरोफिल की मात्रा को पूर्ण करता है और भोजन तेज़ी से बनाता है। तो यूरिया का काम यही होता है लहसुन में कि पौधे की ग्रोथ को तेज़ी से विकास कर सके। जो कब कब डालना चाहिए, जो हम बात करते हैं दोस्तों, आपका लहसुन शुरुआती उगने से लेकर चालीस से पचास दिन का हो जाए तब तक आप यूरिया डाल सकते हैं। तो दोस्तों आपको यूरिया लहसुन उगते ही यूरिया का प्रयोग नहीं करना दोस्तों। इसकी पहली निराई गुड़ाई हो जाए बीस से पच्चीस दिन की अवस्था में आपको इसमें पहला यूरिया डाल देना है प्रति पैंतालीस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। मेरी बात करें तो हम प्रति बीघा में चालीस से पैंतालीस किलो के हिसाब से यूरिया डालते हैं दोस्तों। तो हम इसमें दूसरा यूरिया मतलब एक साथ में आप यूरिया का छिड़काव नहीं कर सकते। इसमें आपको कुछ गैप देकर यूरिया का यूरिया का छिड़काव करना होता है दोस्तों। तो यूरिया आपको दूसरी बार मतलब चालीस से पैंतालीस और पचास दिन के अंतराल में आप यूरिया का दूसरी बार छिड़काव कर सकते हैं दोस्तों। तो आप इसमें बना निराई गुड़ाई वाले लहसुन में यूरिया का प्रयोग कभी ना करें दोस्तों, क्योंकि इसमें अगर आपके खेत में खरपतवार होगी तो आपका यूरिया छिड़काव करेंगे तो खरपतवार ग्रहण कर जाएगा यूरिया और आपकी फ़सल को पूर्णतया इसका लाभ नहीं मिलेगा। तो आप पहले इसकी निराई गुड़ाई कर ले, फिर बाद अच्छे से तपने के बाद में यूरिया का छिड़काव करना है दोस्तों, जिससे कि आपके लहसुन की फ़सल को अच्छा ग्रोथ मिलेगी और कंद भी आपका ज़्यादा बड़ा बनेगा। दोस्तों, आप ये गलती कभी नहीं करेंगे, पचास से साठ दिन के बाद भी कुछ किसान इसके यूरिया का छिड़काव करते रहते हैं तो आपको ये कभी नहीं करना दोस्तों, जिससे कि आपकी जड़ें, लहसुन की जड़ें गलने के चांसेस होते हैं और लहसुन का कंद ज़्यादा बड़ा नहीं बनेगा। तो आप इस पचास दिन से पहले पहले दूसरी बार छिड़काव कर सकते हैं दोस्तों, और इससे ज़्यादा छिड़काव आपको यूरिया का नहीं करना है दोस्तों।
और खरपतवार की हम बात करें तो दोस्तों आपको निराई गुड़ाई करके ही खरपतवार को हटाना है दोस्तों। आपको कभी भी इस खरपतवार नाशक दवाओं का छिड़काव नहीं करना चाहिए दोस्तों। लहसुन में खरपतवार दवाओं का अगर आप छिड़काव करते हैं तो आपकी फ़सल को झटका लगता है और एकदम उसकी ग्रोथ रुक जाती है दोस्तों। तो आप ये ध्यान में रखिए कि यूरिया का कब कब छिड़काव कर सकते हैं और कब नहीं। तो ठीक है दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी है आपको? अगर ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो हमारे चैनल को वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।